अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज सात सितंबर 2024 है और आज की हमारी प्रेजेंटेशन Faysal Bank के हवाले से। अच्छा, इस bank के हवाले से प्रेजेंटेशन बनाने का मकसद एक तो ये था कि काफ़ी सारे लोगों के इस तरह के व्यू होते थे, कोई Banking शेयर, Banking के, Banking पे कोई वीडियो नहीं बनाता या Banking शेयर्स को मैं बता दें। इसकी बेसिक मेन रीज़न ये था कि मैं bank चाहे इस्लामिक हो या नॉन इस्लामिक हो, मैं कोशिश करता हूँ अगर कोई और चीज़ से हम कमा सकें तो Banking sector को या फाइनेंशियल sector सर्विस को या इंश्योरेंस sector को मैं अवॉइड करूँ, तो इसलिए मैं नहीं बनाता। लेकिन आज मैं इसको कवर करूँगा इंशाअल्लाह, अपने बारे में व्यू बताऊँगा। Faysal Bank पे काफ़ी सारे लोगों ने अब की वीडियोस मौजूद हैं, काफ़ी डिटेल वीडियोस मौजूद है। मैं कोशिश करूँगा एक आम इंसान और आम आदमी को फोकस करते हुए बड़े आसान अल्फाज में इसको प्रेजेंट करूँ, उसको बताऊँ। सब प्रेजेंटेशन में आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, अगर चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दे कर लें, इंशाअल्लाह मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी। सबसे पहले एजेंडा की बात करें तो एजेंडा की बात करें तो एजेंडा में आज हमारे पास बैकग्राउंड को कवर करूंगा, इसके बाद sector के बारे में बताऊंगा। sector में के बारे में कोई ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं, लेकिन हाई लेवल पे कवर करूंगा। Faysal Bank के हवाले से बताऊँ क्या है, फिर फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, डिविडेंड करंट प्राइस बताऊंगा, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट बताऊंगा, मेरा व्यू बताऊंगा। और मैंने तमाम ये चीज़ें ना सिर्फ और सिर्फ इस इस चीज़ को टारगेट करेंगे कि हमें इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने में मदद करे। तो मैंने और कोई रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन नहीं डाली। जितने भी एनालिस्ट ने वीडियोस बनाई है फिर उनकी काफ़ी ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो कि रेलेवेंट नहीं है। तो मेरी कोशिश है make it simple, make it easy. Background की बात करें, सबसे पहले bank चलता किस तरह? भाई bank चलता है, हम तमाम लोग इस तरह सोचते हैं bank करता क्या है भाई। सीधी सीधी बात है, bank बेसिकली पैसा जमा करता है, लोगों से लेता है, जो कि हम करंट अकाउंट में डिपॉजिट करते हैं, और वही डिपॉजिट किया हुआ पैसा आगे लेंड कर देता है लोन्स की सूरत में और ज़्यादा रेट पे। जब हम डिपॉजिट करते हैं करंट अकाउंट में ज़ीरो इंटरेस्ट लेते हैं तो इफेक्टिवली वो bank के लिए फ़ायदा है और उसको लेंड करता है समय इंटरेस्ट पे। जब हम सेविंग पे डिपॉजिट करते हैं, सेविंग पे कम इंटरेस्ट रेट देता है, इंटरेस्ट इनकम देता है, और जब आगे लेंडर को, बोरोवर्स को देता है लोन, तो उनसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट। तो बेसिकली इसका गेम ही इंटरेस्ट का है, difference between lending and deposit. जो भी उनका इंटरेस्ट का रेट का डिफरेंस है वो उसका मार्जिन है, वो इसका स्प्रेड है, वो इसकी इनकम है। एक चीज़ तो bank बेसिकली इसी तरह से चलता है। एक चीज़, जितना bank डिपॉजिट करवाता है इससे कहीं गुना ज़्यादा लेंड करवाता है लोगों को। इसकी वजह ये कि, और इसीलिए हम बोलते हैं कि Banking sector जब करप्ट होते हैं, मतलब करप्ट तो नहीं बोलूँगा, Banking sector में जब डाउनफॉल आता है तो, और हम अक्सर बेशतर देखते हैं जब Banking sector डूबता है तो काफ़ी सारे sector डूब जाते हैं। तो इसका काफ़ी सारी चीज़ों से लिंक भी है। और और ये Banking सिस्टम का सबसे बड़ा और गलत और ख़राब निज़ाम यही है, जितना डिपॉजिट करता है इससे डिपॉजिट मिलता है इसको, इससे कहीं गुना ज़्यादा ही लेंड करता है। That's the problem. खैर ये एक अलग टॉपिक है, ऑपरेशनल पॉइंट से मैं नहीं जिक्र करूँगा, लेकिन ये इसका इशू है। But this is how it works.
sector की बात करें, पाकिस्तान के हवाले से बात करूँ, Banking sector में मेन और बेसिक न्यूज़ यही है। पिछले साल पाकिस्तान गवर्नमेंट ने फाइनेंस मिनिस्टर से अनाउंस किया था कि दुबई दो हज़ार ट्वेंटी सेवन, दो हज़ार सत्ताईस में all bank should be Islamic. इसी वजह से तमाम कन्वेंशनल bank ने इस्लामिक पे आ गए। Faysal Meezan bank तो था ही इस्लामिक, इसके अलावा इसको फॉलो सारे bank ने किया, फुल फ्लेज बन के इस्लामिक बन के आ गए, बन रहे हैं और बन रहे हैं। हाँ, और दूसरी sector के बारे में इंफॉर्मेशन ये कि इंटरेस्ट रेट हम सुन रहे हैं कि भाई आने वाले हफ्ते में या आने वाले बारह तेरह तारीख को एक से डेढ़ परसेंट, सौ या डेढ़ सौ बेसिस पॉइंट गिरेगा, मतलब एक से डेढ़ परसेंट गिरेगा। तो देखते हैं क्या बनता है, अभी कुछ उसके कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो कि Banking sector के लिए नेगेटिव न्यूज़ है अगर इंटरेस्ट रेट कम होता है, क्योंकि इसका इसका इनकम वगैरह सब फर्क पड़ेगी ना अगर उसके इंटरेस्ट रेट गिरेगा तो। अच्छा, Faysal Bank का बैकग्राउंड था, Faysal Bank का बैकग्राउंड बहुत पुराना bank है, नया bank नहीं है। सबसे पहली बात मैंने इसके कुछ इसके अकाउंट से जो चार्ट्स नंबर्स थे वो मैंने लिखे। एक Faysal Bank की बात बताऊँ, ये Faysal Bank मेरे ख्याल में Meezan bank के बाद पहला bank है जो कन्वेंशनल से फुल इस्लामिक हुआ दो हज़ार बाईस में, और उसको फुली इस्लामिक स्टेटस मिल गया। अब, अब और उसके अभी फ़िलहाल ग्रोइंग फेज में। जो ग्रोइंग फेज से मुराद मेरा ये है कि अभी इसने मज़ीद ग्रो होना है। अच्छा, मीज़ लोग बोलते हैं Faysal Bank में क्यों इन्वेस्ट करें, Meezan में क्यों नहीं करें? भाई सीधी सीधी बात है, एक चीज़ ऑलरेडी सक्सेस अचीव कर चुकी है तो उसमें आपको इतना पोटेंशियल नहीं मिलेगा बनस्बत वो कंपनी, वो bank जो अभी सीढ़ियों पे सक्सेस के। तो मैं समझता हूँ जो कंपनी ग्रोइंग फेज में होती है ना, तो उसमें आपको इन्वेस्ट करना बेहतर होगा as compare to already grown company जो कि Meezan है। अच्छा, इसके दो अब ब्रांचेस अगर देखें, इसके नंबर ऑफ ब्रांचेस हर साल देख सकते हैं। मैंने देख दो हज़ार तेईस के अकाउंट्स में देखे सात सौ बाईस ब्रांचेस हैं और सात सौ ग्यारह ए टी एम से। अब हर साल अकाउंट्स में देखें इसके ब्रांचेस नंबर ग्रेजुअली इंक्रीज हो रहे हैं, जो कि पॉजिटिव इंडिकेटर। पाकिस्तान में Banking चलता ही इसी तरह है कि ब्रांचेस नंबर ऑफ ब्रांचेस बढ़ाएं। दुनिया भर में कैश ट्रांजेक्शन कम होती है, पाकिस्तान वाहिद मुल्क अभी भी इसमें कैश ट्रांजेक्शन होती है, bank का लेन देन बहुत ज़्यादा है। ग्लोबली बैंक्स अपनी फिजिकल प्रेजेंस ख़त्म करके डिजिटल प्रेजेंस पे जा रही है, और कुछ कुछ तो ऐसी बैंक्स भी जो फिजिकली एग्जिस्ट ही नहीं करती, जैसे यूके में bank है मॉन्जो, रिवोल्यूट यूएस bank है, एग्जिस्ट ही नहीं करती, सिर्फ और सिर्फ डिजिटल है। बाकी इसके अलावा इसके थोड़ा प्रॉफिट नंबर को बात करूँ, दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार तेईस में आप प्रॉफिट नंबर देख सकते हैं कि पहले प्रॉफिट नहीं, पहले एसेट से बात करता हूँ, उसके टोटल एसेट देख सकते हैं छः सौ मिलियन से फिर हर साल ग्रेजुअली ग्रेजुअली अपसाइड बढ़े। अच्छा, bank का सबसे बड़ा इंडिकेटर होता है परफॉर्मेंस का डिपॉजिट, लोग कितना इस पर ट्रस्ट करें, इस पर डिपॉजिट रख रहे हैं। तो इस कंपनी का अगर Faysal Bank की बात करें, आप ग्रेजुअली हर साल इंक्रीज होता जा रहा है, और हर साल इंक्रीज होने की वजह ये हो सकती है कि इसके ब्रांचेस बढ़ रही है, कस्टमर को ज़्यादा रिलायंस आ रहा है, ठीक है, या ये अच्छे प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहा है, अच्छा इंटरेस्ट रेट ऑफर कर रहा है कस्टमर्स के पास आता है, तो इस वजह से इसके डिपॉजिट बढ़ रहे हैं, which is a very good sign.
प्रॉफिट भी इसी तरह कन्वर्ट हो रहा है एट नेट फोर पॉइंट एट था, अब आप देखें बी ट्वेंटी मतलब दो हज़ार अठारह में जिसने इन्वेस्ट किया और दो हज़ार तेईस में में उसकी, उसका इनकम तकरीबन फाइव टाइम्स से ज़्यादा हो चुकी होगी। फोर फोर टाइम्स वो तकरीबन पाँच फाइव बिलियन था, अभी अभी ट्वेंटी बिलियन पे पहुंच गया, विच इज़ वेरी गुड। अच्छा, अब फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की बात करें इस क्वार्टर की, जो कि हमारे पास अभी मौजूद है हाफ ईयर एंड जून की। इसके अलावा भी इसके अलावा भी कोई फाइनेंशियल मौजूद नहीं है, सबसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन ये है। इस पर हम देखें ना, इसके डिपॉजिट आप देख सकते हैं हाफ ईयर एंड के एक सौ अट्ठारह अरब है, वेरी गुड। और फिर सॉरी प्रॉफिट इसका एक सौ अट्ठारह अरब है। इन द सेम वे इसके रेवेन्यू इनकम हर चीज़ ग्रेजुअली आप देख सकते हैं इंक्रीज की साइड पे आ रही है, which is a positive indicator. Other income इसकी बढ़ रही है, फिर फॉरेन एक्सचेंज इनकम भी बढ़ रही है, and so and so forth. इस तरह हर चीज़ आप देख सकते हैं बढ़ रही है, ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी बढ़ रही है, मैं एग्री करता हूँ, ये नेगेटिव पॉइंट है, but at the same time over overall operation बढ़ रहा है और इसका कन्वर्ट ये हो रहा है कि इसका ईपीएस इसी तरह से इसी डायरेक्शन में बढ़ रहा है, which is very good sign. मैंने पीबीटी का बताया सेवेंटी वन परसेंट बढ़ा है और पीएटी भी इस तरह grow, which is very positive sign. एक चीज़ N I M percent net interest margin, net interest margin basically क्या होता है, तमाम bank के लिए की इंडिकेटर होता है। नेट इंटरेस्ट इंटरेस्ट मार्जिन से मुराद ये किस रेट पे bank लोगों को सेविंग अकाउंट देता है, मतलब पैसे लेता है लोगों से डिपॉजिट के नाम पे, और क्या आगे लेंडर्स मतलब लोन लोन देता है किस रेट पे। मिसाल के तौर पे अगर आपको सेविंग अकाउंट में पाँच परसेंट देता है और लेकिन आगे जब आप उससे लोन मांगोगे ना तो वो आपसे दस ग्यारह परसेंट लेगा, तो जिसका दोनों का डिफरेंस है ना वो नेट इंटरेस्ट मार्जिन कहते हैं छः परसेंट। तो इसका ये छः बहुत अच्छा है मेरे हिसाब से, नॉट मेरे हिसाब से Banking sector में बहुत अच्छा है। अब आना नेक्स्ट पॉइंट इसका डिविडेंड है। अच्छा, ये अल्फ ये जो चीज़ कभी ग्रोइंग फेज में ना तो उसको आप डिविडेंड से मैं मैं नहीं समझता उसको डिविडेंड से मेजर करना चाहिए। इसका डिविडेंड सात से आठ परसेंटेज है, विच इज़ नॉट गुड और नॉट बैड, ठीक है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये फिलहाल डिविडेंड से इसको मेजर नहीं करना चाहिए। इसको किसी ने लॉन्ग टर्म रखना है ना तो ये कैपिटल अप्रिसिएशन में बड़ा ग्रोथ दे, दे सकता है, मतलब इसकी वैल्यू ऊपर जा सकती है काफ़ी। करंट प्राइस के बाद मैं फ्यूचर आउटलुक पे आता हूँ। करंट प्राइस बेसिकली इसकी फोर्टी सेवन पे। अच्छा, नेक्स्ट वीक या मेरे ख्याल दस बारह सितंबर का हम सुन रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट कट होगा। जब ये कट होगा तो मैं समझता हूँ तब उसको इस तरह के शेयर को buy करना चाहिए, फॉर बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी तब तब आप buy करें फॉर लॉन्ग टर्म अगर आपने इन्वेस्ट करना है तो। अपनी बिल्कुल डिटेल रिसर्च करें। मेरे, मेरे अकॉर्डिंग अभी अपनी कैरियर के कैरियर तो नहीं बोलूँगा, अपनी हिस्ट्री के हाई से थोड़ा कम है और I expect कि ये ऊपर की डायरेक्शन में जा रहा है तो जाता ही रहेगा ऊपर, क्योंकि Banking sector में जो ग्रोइंग फेज में है ना कभी ना कभी तो ग्रो कर जाएगी, आ, उस रीच सक्सेस पे पहुंच जाएगी। और भी बहुत सारे ऐसे फ्लॉज है Banking sector में जो पाकिस्तान ने अडॉप्ट नहीं किए, पाकिस्तानी Banking ने अडॉप्ट नहीं किए, और ऑलरेडी अडॉप्ट नहीं किया। प्लस अगर विद इन इन बैंक्स के सारे बैंकों में देखें, जैसे Meezan को अगर आप बेंचमार्क बनाते हैं, मैंने सब Meezan में काफ़ी सारी चीज़ें जिसने इंटरनेशनल अडॉप्ट नहीं की, वो करे तो बहुत अच्छी हो जाएगी। Faysal Bank ये है कि उसने Meezan वाली चीज़ें भी अडॉप्ट नहीं की जो कर रही है अभी फिलहाल। तो I think for example digital offering, तो फॉर इस तरह की सब चीज़ें अडॉप्ट कर लेगी तो मैं समझता हूँ बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है फॉर प्राइस ग्रोथ। अच्छा, फ्यूचर आउटलुक कंपनी तो बोल रही है भाई हम बहुत अच्छे हैं और हम क्या कर रहे हैं, अच्छी कंपनी मजीद bank मजीद एक्सपेंड कर रही है अपनी ब्रांचेस को ताकि इसका डिजिटल ऑपरेशन सॉरी ताकि इसकी ब्रांचेस और इसका डिपॉजिट्स बढ़े, प्लस अपनी डिजिटल ऑफरिंग को बढ़ा रही है, तो विच इज़ ऑल्सो पॉजिटिव। ये इनके आउटलुक में मेंशन है। प्लस हम देख सकते हैं कि ये जो मेंशन है इनके पिछले हिस्टोरिकल जो आउटलुक्स हैं 2022 के अकाउंट्स है उसमें जो मेंशन है वो अचीव वो मीट भी हो रहा है, ऐसा नहीं सिर्फ बातें करी, तो which is a very good sign. अच्छा, मेरा व्यू क्या है भाई, मैं मेरा ये व्यू ये कि लॉन्ग टर्म में लेना लेके रख लें, बार बार शेयर को देखें नहीं क्योंकि बार बार अप्स एंड डाउन तो होंगे। और लॉन्ग टर्म में कब लेना है इसकी जवाब मेरा सिंपल ये है, अगर जिस दिन इंटरेस्ट रेट गिरता है उस दिन ले लें, कि उस वक्त मार्केट Banking sector पर नेगेटिव इम्पैक्ट होगा। सेकंड पॉइंट मेरा ये ग्रोइंग फेज में, अच्छा जब कोई भी चीज़ ग्रोइंग फेज में तो उसके साथ ग्रो करना बुरी बात नहीं है, आपको अच्छा रिटर्न दे जाएगी। सिंपल एग्जांपल है Meezan bank, बासठ तेईस तिरसठ पे बता मैं बोल बोल के थक गया, तो आज देखो तो ढाई सौ पे। अच्छा, तीसरी चीज़ हर बंदा बोलता है भाई इस्लामिक bank में Meezan क्यों ना लें, ज़्यादा अच्छा ज़्यादा सेफ। भाई पहली बात तो कंपेयर करने को लाइक वर्सेस लाइक से करते हैं। Meezan bank और Faysal Bank का कोई कंपैरिजन नहीं है। Meezan bank बहुत बड़ा है अपने sector में, बोलते हैं मंझा हुआ है, लीड टॉप पे पहुंच चुका है। Faysal Bank उसकी सीढ़ियों पे भी और उसको अभी वो टॉप पहुंचना है, तो मैं समझता हूँ उसको कंपेयर ना करें। Meezan bank अब मुझे लगता है कैपिटल ग्रोथ के हिसाब से मुझे लगता है अब मुश्किल है ऐसा प्रॉफिट मिले as compare to Faysal Bank, और दैट्स माय व्यू। और I think within three to four years ये अच्छा खासा आपको अगर रखना है तो थ्री टू फोर ईयर रखे बहुत अच्छा गेन दे जाएगा। आई थिंक दैट्स इट, ये मेरा व्यू था। कोई चीज़ मिस आउट की तो मुझे बताना, इंशाल्लाह मैं कवर करूँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और कोई क्वेश्चन हो तो लाजिम पूछें, और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी। अस्सलाम वालेकुम।